Hello friends, welcome to Mission Kvs. Discuss करेंगे आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका नाम है Modal auxiliaries. यहाँ पर हमने मेन इंपॉर्टेंट जो आपकी मॉडल्स हैं उसको डिस्कस किया हुआ है और एग्जाम्पल के थ्रू समझा हुआ है, जिसमें हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को भी डिस्कस किया है reet के, और साथ ही साथ हमने और ग्रामेटिकल पोर्शन भी है कवर किया है टॉपिक्स, उसको देख सकते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं देखा जाकर देख सकते हैं। बट अगर हम बात करें आज के टॉपिक की, ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें लोगों को कन्फ्यूजन इतनी है, इतनी है, क्या बताएं कि कौन सा मॉडल्स कहाँ यूज़ होता है, कब यूज़ होता है, कोई ठिकाना नहीं है किसी का। कोई कभी कहीं यूज़ हो जाता है, कोई कभी यूज़ हो जाता है। दरअसल बात ये ऐसी है, आप ऐसा समझें कि मॉडल्स का जो है ईजाद कह सकें, इन्वेंशन इसलिए किया गया था ताकि हम अपनी फीलिंग्स को प्रेजेंट कर पाएँ, हम अपनी भावनाओं को दूसरों तक पहुंचा पाएँ कि भाई मैं क्या फील कर रहा हूँ इस पर्टिकुलर सिचुएशन में। तो इसके हिसाब से मॉडल्स का जो है इन्वेंशन हुआ था, उस इसके हिसाब से मॉडल्स को बनाया गया था। तो इसीलिए सिचुएशन के लिए मॉडल बनाया गया था, मॉडल के लिए सिचुएशन नहीं कि भाई अगर मैं कैन है तो कैन इन्हीं इन्हीं सिचुएशन के लिए यूज़ होगा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपका कैन जो है वो एक लिमिटेड है, कैन तो कैन है बट सिचुएशन अनलिमिटेड है। इसीलिए सिचुएशन के लिए बनाया गया था मॉडल्स, ना कि मॉडल की सिचुएशन। ये बात ध्यान में रखेंगे। इसीलिए आपको कन्फ्यूजन होती है, प्रॉब्लम होती है कि भाई कौन सा जो मॉडल है कहाँ पर आएगा, कैसे आएगा। इसका एक एस्टिमेट आइडिया आप लगा सकते हैं और वो लगाने के लिए में आप जो है मास्टर या एक्सपर्ट होने वाले हैं इस वीडियो को देखने के बाद। इसीलिए पेशेंटली इस वीडियो को देखना, स्किप मत करना, क्योंकि एक एक टॉपिक जो है आपके डिटेल्ड में आपकी जितनी भी कंफ्यूजन है उसको लेते हुए हम दूर करेंगे, एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। ठीक है, वीडियो को और लंबा ना करते हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक कि भाई Modal auxiliaries है क्या। Modal auxiliaries आपके हेल्पिंग वर्ब है, जैसे कि सब्जेक्ट और वर्ब को दूर के लिए पास करने में काम आए। कि भाई क्या करता था कि भाई सब्जेक्ट और वर्ब अगर दूर दूर है तो इनको पास करने के लिए काम आता है, ध्यान रखना Modal auxiliaries. और Modal auxiliaries अगर बीच में आ गया, ठीक है, अगर मॉडल कोई बीच में आ गया तो वर्ब में I N G, E S या एस या किसी भी तरह का परिवर्तन नहीं होगा। जो आपकी वर्ब होगी मेन वर्ब वो वैसी की वैसी रहेगी। एग्जाम्पल के लिए अगर कैन हमारा एक मॉडल है तो ही कैन राइट्स नहीं होगा, ही कैन राइट ही होगा। तो इसलिए ध्यान रखेंगे जब भी Modal auxiliaries आएगी तो वहाँ पर कोई भी तरह का चेंज नहीं होगा मेन वर्ब में, ध्यान रखेंगे। और ये हमारी एक हेल्पिंग वर्ब है जो हमारी फीलिंग को, हमारे इमोशन को रिप्रेजेंट करती है इन अ पर्टिकुलर सिचुएशन, ध्यान में रखेंगे। कितनी तरह की हमारी ऑक्सिलरीज हैं, मॉडल्स हैं, देख लेंगे। इस पर कंफ्यूजन भी देखेंगे हम एक एक करके कि भाई विल है, वुड है, can, could, shall, should, may, might, must, ये सारी हमारी मेन मेन मॉडल्स हैं। इसको हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन लेके एग्जाम्पल के थ्रू। सबसे पहले हमारा कैन आ रहा है। कैन बताता है एबिलिटी के बारे में। एबिलिटी कौन सी हो सकती है? आपकी एबिलिटी ये आपकी देखिए फिजिकल हो सकती है, बॉडी बिल्डिंग एकदम, आपकी मेंटल हो सकती है, है ना। मेंटली या फिजिकली दोनों एबिलिटी को शो करता है कैन। जैसे कि She can drive any truck, कि भाई वो कोई सी भी ट्रक चला सकती है, ये क्या है, एबिलिटी शो कर रही है। किसकी, कि भाई वो लड़की है वो कोई सी भी ट्रक ड्राइव कर सकती है, it is a ability. He can cook any Indian dish, वो कोई सी भी भारतीय जो व्यंजन है बना सकता है, डिश जो है कुक कर सकता है, उसकी एबिलिटी है, ठीक है। He can solve maths problem in minutes, कि भाई वो मैथ्स प्रॉब्लम को मिनट्स में सॉल्व कर सकता है, क्या है, एबिलिटी है। तो यहाँ पर कैन का क्या काम है, कैन का एक एबिलिटी शो करने के लिए काम किया जाता है, कैसी, फिजिकल और मेंटली दोनों आपकी इसमें एबिलिटी आ जाती है। अगर बात करें दूसरा इसका यूज तो रिक्वेस्ट के लिए काम आता है, ठीक है, जो कि हमारी क्या होती है, इनफॉर्मल होती है, ध्यान रखेंगे, इनफॉर्मल रिक्वेस्ट होती है। जैसे एग्जांपल के लिए can you give me that book, कि क्या आप मुझे वो बुक दे सकते हैं। इनफॉर्मल का मतलब क्या है, इनफॉर्मल का मतलब ही है जब आप अपने दोस्तों से, अपने यारों से या जिनसे आप बहुत फ्रेंडली हो, उससे आप अगर उनसे बात करते हो तो आप जो कैन या इनफॉर्मल जो है मॉडल्स का यूज़ करते हैं, ध्यान में रखेंगे इस चीज़ को। तो कैन जो है वो एक इनफॉर्मल रिक्वेस्ट करने के लिए मॉडल है, जिसको हम यूज़ करते हैं कुछ इस तरीके से कि can I talk to my friend Harsh. यहाँ पर क्या है कि मैं क्या बात कर सकता हूँ अपने दोस्त हर्ष से, तो यहाँ पर परमी जो रिक्वेस्ट की जा रही है कैसी, इनफॉर्मल वे में। सिचुएशन कैसी है, रिक्वेस्ट करने का काम कर रहा है, बट कैसा उसका फीलिंग है, इनफॉर्मल है, क्योंकि वो अपने दोस्त के साथ कैसा है, फ्रेंडली है। तो यहाँ पर सिचुएशन के हिसाब से उसकी फीलिंग दिखाई जा रही है। तो मॉडल क्या कर रहा है, फीलिंग दिखाने का काम कर रहा है, फीलिंग शो कर रहा है उस पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। थर्ड यूज देखेंगे हमारा कैन का है परमिशन के लिए, यह भी हमारी इनफॉर्मल होगी बिल्कुल, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए can I play with this doll, तो ये लड़का जो है दूसरे अपने सही सखी सहेला जो भी है, I don't know, हो सकता है दोस्ती होगा <laughs> जो भी होगा, ठीक है। तो ये परमिशन मांग रहा है। अब परमिशन कैसी है, इनफॉर्मल है, दोस्तों के बीच में बैठे हैं क्योंकि फ्रेंडली है वो बहुत उससे, तो उससे क्या पूछ रहा है वो कि can I play with this doll, तो वो इससे परमिशन मांग रहा है कि मैं क्या इससे खेल सकता हूँ। तो उसने दूसरे ने बोला कि यस या फिर you can play, तो उसने परमिशन ग्रांट कर दी, यानी कि परमिशन देने के लिए, ठीक है, ये परमिशन देने के लिए या परमिशन क्या करते हैं आप मांगने के लिए कुछ चीज़ परमिशन लेते हैं, ठीक है। दोनों चीज़ में आप इनफॉर्मल अगर हो तो कैन का यूज़ कर सकते हो, no issue. They can watch TV after doing homework, कि भाई वो जो है बच्चे जो भी हैं वो अपना होमवर्क करने के बाद टीवी देख सकते हैं, ये क्या है, परमिशन दे रहा है, ठीक है। तो क-, कैसी है ये, इनफॉर्मल है। सिचुएशन में अगर वो परमिशन इनफॉर्मल है तो कैन लगा के हम काम खत्म कर देंगे। अप्रोप्रिएट हमारी मॉडल कौन सी होगी, कैन होगी, ध्यान रखेंगे। आगे चले अगर हम कैन का हमारा फोर्थ यूज होगा ऑफर करने के लिए, ये भी इनफॉर्मल होगा हमारा, ठीक है। मोस्टली हमारा कह सकते हैं कि जितने भी कैन के यूजेज हैं एबिलिटी को छोड़ के सारे के सारे हमारे, क्योंकि एबिलिटी इनफॉर्मल फॉर्मल नहीं होती, बाकी सारी चीज़ हमारी फॉर्मल इनफॉर्मल कह सकते हैं हम, तो इसीलिए कैन में मोस्टली हमारा यूसेज हमारा जो होता है वो इनफॉर्मल जाता है, यानी कि हम कैसी बात करते हैं, फ्रेंडली दोस्तों से या फिर ऐसी जिससे हम बहुत जान पहचान रखते हैं, ठीक है। फोर्थ यूज हमारा क्या है, can I get you something to eat, तो यहाँ पर ऑफर क्या, कर रहा है, ऑफर दे रहा है कि can I get you something to eat, कि क्या मैं आपके लिए कुछ ला सकता हूँ कि आप खा सकें। यहाँ पर वो ऑफर कर रहा है इनफॉर्मल वे में। सिचुएशन क्या है ऑफर करने की और उसकी फीलिंग क्या है अगले बंदे से, वो बहुत कैजुअल है, बहुत ही इनफॉर्मल है उसके साथ, इसलिए उसने कैन का यूज़ किया हुआ है। ठीक है, can I help you to solve this, यहाँ पर ये ऑफर कर रहा है अपनी हेल्प कि क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर इनफॉर्मल वे में सिचुएशन क्या है, वो ऑफर कर रहा है हेल्प अपनी, बट उसकी फीलिंग, उसके इमोशन इनफॉर्मल है, कैजुअल है, क्योंकि उसका दोस्त हो सकता है वो, या फिर कोई फ्रेंडली करीबी अपना कोई रिश्तेदार हो सकता है। ठीक है, अगर हम बात करें आगे कुड की, हमारा कैन का ख़त्म, कैन का हमारा अब कोई मामला नहीं है। कुड की बात अगर हम करें तो सबसे पहला हमारा होता है कि भाई एबिलिटी शो करता है पास्ट की एबिलिटी। कौन सी एबिलिटी? पास्ट की एबिलिटी को शो करता है। जैसे I could do mathematics without calculator when I was in school, कि यहाँ पर एबिलिटी शो हो रही है बट पास्ट वाली, जो कि एबिलिटी अब मेरे में नहीं है। तो यहाँ पर वही है कि I could do mathematics, कि मैं मैथमेटिक्स कर पाता था विदाउट कैलकुलेटर जब मैं कब था, स्कूल में था। तो ये वाली बात हमारी क्लियर। ठीक, I could heavy, I could lift heavy weights when I use to go to gym, कि जब मैं जिम जाया करता था तो मैं हैवी जो वेट्स होते हैं उसको भी लिफ्ट कर पाता था। तो यहाँ पर एबिलिटी है दोनों में। मैथमेटिक्स यानी कि जो आपके गणित के सवाल होते हैं उसको बिना कैलकुलेटर के सॉल्व कर लिया करता था, एबिलिटी है पास्ट की। या फिर मैं हैवी वेट उठा लिया करता था या उठा पाता था। तो यहाँ पर दोनों में पास्ट की एबिलिटी को शो करने के लिए कुड का यूज़ करेंगे। पहला हमारा कुड का यही कार्य होगा। दूसरा कार्य हमारा कुड का क्या है, परमिशन के लिए। ये परमिशन कैसे होगी, हम्बल होगी, हम्बलनेस के साथ होगी। भाई यहाँ पर क्या बोलेंगे, परमिशन मांग रहे हैं किसी से आप, तो could I take a short break, तो यहाँ पर आपने क्या किया, परमिशन मांगी है हम्बलनेस के साथ, बहुत ही हम्बल होके। ये आपका इनफॉर्मल नहीं है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, और ये आपका फॉर्मल भी नहीं आता है, बट हम यूज़ कर लेते हैं क्योंकि मैंने पहले बताया ना कि सिचुएशन आजकल कैसी कब क्या आ जाए। मान लो ऑफिस में ही किसी ने कुड का यूज़ कर लिया तो आप बोलेंगे भाई कुड तो फॉर्मल हुआ। नहीं, सिचुएशन देखें आप, हो सकता है कि जो बॉस है और एम्प्लॉय है वो दो दोस्त हों आपस में, आपको नहीं पता है, उन दोनों ने कुड का यूज़ किया तो आपने बोल दिया कि भाई नहीं ये तो ऑफिस में बात कर रहे हैं इसलिए फॉर्मल हुआ। इसलिए बोल रहा हूँ मैं सिचुएशन को देखें आप, सिचुएशन को अगर आप देख के चलेंगे तो आपका मॉडल्स जो होंगे हंड्रेड परसेंट आपके अप्रोप्रिएट और राइट जाएंगे, कभी गलती होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर कुड का क्या है, परमिशन में हम्बलनेस के साथ हमको यूज करते हैं। जैसे no you could not take any break, तो यहाँ पर बहुत ही पोलाइटली या फिर बहुत ही हम्बलनेस के साथ मना कर दिया कि नहीं कि आप जो है ट्रेक जो ब्रेक है वो आप नहीं ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर क्या है, कुड का दूसरा यूज परमिशन के लिए। थर्ड यूजेज ऑफ देखेंगे अगर हम ऑफर के लिए, ये हमारा फॉर्मल और हम्बल होता है, यानी कि हमारा ये फॉर्मल भी होता है और हम्बल भी होता है कुड. इसको हम ऑफिस, स्कूल, अपने बड़े एल्डर के साथ जिसको हम बहुत रिस्पेक्ट करते हैं उनके साथ हम यूज़ करते हैं जब किसी चीज़ को हम ऑफर करते हैं।
करते हैं विद हम्बलनेस के साथ। जैसे could I get you something to eat, अब यहाँ पर कैन नहीं है, कैन होता तो इनफॉर्मल होता और वहाँ पर हम्बलनेस भी नहीं होती क्योंकि हम बहुत फ्रेंडली होते हैं। बट जब हम स्कूल में, कॉलेज में अपने बड़ों के साथ, अपने टीचर्स के साथ इनकी हम रिस्पेक्ट करते हैं, उनको जब हम फॉर्मेलिटी के लिए, यानी ऐसा समझें आप कि फॉर्मल तरीके से, फॉर्मल तरीके से, औपचारिक तरीके से आप हम्बलनेस के साथ अगर जब कुछ आप ऑफर करें तो आप कुड का यूज़ करेंगे। बहुत ही सिंपल तरीके से चीज़ है ये। Could you bring me cup of tea, तो यहाँ पर ऑफर मांगा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑफर देने के लिए, ऑफर लेने के लिए जब आप फॉर्मल हो, हम्बल हो, तो आप किसका यूज़ करेंगे, कुड का यूज़ करेंगे, ध्यान रखना। अगला यूसेज देखेंगे हम कुड, ये मोस्टली यूसेज है आपका। देखेंगे कुड का यूज़ हम किसके लिए कर सकते हैं भाई, रिक्वेस्ट के लिए। रिक्वेस्ट हमारी हम्बल होती है, जैसे could I talk to you later, या फिर could you pass me the water. यहाँ पर रिक्वेस्ट की जा रही है बहुत ही हम्बलनेस के साथ। आप ध्यान रखेंगे, एक यहाँ पर मैंने ट्रिक बताई थी आपको शायद, या अभी बता देता हूँ, ये ट्रिक होगी कि जब भी 99% केसेस में, चाहे वो आपकी फॉर्मल हो, ठीक है, या आपकी, आपकी किसी भी हम्बलनेस की बात की बात करें, किसी चीज़ की बात करें फॉर्मल में, ठीक है, एग्जाम में मोस्टली 99% जब भी रिक्वेस्ट के लिए सवाल आएगा ना तो उसमें कुड लगेगा, ध्यान रखना। 99% केसेस में ये देखा गया, ये पाया गया, ये होता है जब भी रिक्वेस्ट की जा रही हो एग्जाम की, मैं उसकी बात कर रहा हूँ पीओवी के से, है ना, एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है कि भाई रिक्वेस्ट कर रहा है व्यक्ति तो उसमें कौन सा यूज होगा, तो मोस्टली 99% केसेस में कुड लगता है, could I talk to you later, या फिर could you pass me the water. Formal नहीं होता बट 99% केसेस में इसका यूज होता है, ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें आगे कुड का, हमारा जो है अगला यूज, यूसेज, पांचवा यूसेज, कि ये सजेशन देता है हम्बलनेस के साथ सजेशन देता है। जैसे कि देखेंगे कि you could ask others for pen, कि भाई तुम दूसरों से बात कर सकते हो, दूसरे से ले सकते हो पेन। ये सजेशन दे रहा है, है ना, सजेस्ट कर रहा है कि भाई तुम दूसरों से पेन ले सकते हो, ठीक है। You could talk to teachers for sick leave, कि आप तुम जो है ये जो छुट्टी लेना चाहते हो बीमार, बीमारी की, जो आपकी बीमारी हुई है, इसके लिए आप बात कर सकते हो अपने टीचर से। तो यहाँ पर सजेशन दिया जा रहा है। अब सजेशन में क्या है कि उसको हम्बलनेस के साथ दिया जा रहा है। तो यहाँ पर भी एक ट्रिक लगाई गई है कि कुड, जब भी सजेशन के लिए पूछा जाए कि कौन सा अप्रोप्रिएट मॉडल होगा तो कुड लगा देना, 99% सही जाएगा आपका। ऐसा केसेस में ये है, क्योंकि फॉर्मल हो, ठीक है, फॉर्मल हो या हम्बलनेस की बात करें, ठीक है, और सजेशन में पूछे तो आपका कुड लग जाएगा, आंख बंद करके लगा देना, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम बोल, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ ये कि सिचुएशन के लिए बना हुआ है मॉडल्स, ना कि मॉडल्स के सिचुएशन। आगे चलेंगे हम, हमारा देखेंगे कुड जो है पॉसिबिलिटी के लिए यूज होता है। कैसी पॉसिबिलिटी? स्पेसिफिक, समझ लेंगे इसको, धैर्य रखिए, पेशेंसली अब सुनते चलिए बस आराम से। पॉसिबिलिटी, He could be coming with his car, कि वो अपनी कार से आ रहा होगा, ठीक। He could be late for the train, वो अपनी ट्रेन के लिए लेट हो सकता है। यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं, यहाँ पर पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं। कैसी पॉसिबिलिटी? स्पेसिफिक। अब स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी है क्या? यहाँ पर देखो कि वो अपनी उसके लिए लेट हो सकता है, अपनी किसके लिए, सॉरी ट्रेन के लिए, ठीक है, अपनी ट्रेन के लिए लेट हो सकता है। दुनिया में उस समय क्या कोई और व्यक्ति है, क्या कोई और व्यक्ति है जो उस ट्रेन के लिए लेट हो सकता है? नहीं ना। तो क्या हुआ, ये स्पेसिफिक हुआ, यानी कि एक स्पेसिफिक पर्टिकुलर केस हुआ। जब भी एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक केस हुआ मतलब क्या हुआ इसका, कुड लगा देंगे, काम खत्म, बात बन जाएगी। आगे चलते हैं। अगला हमारा क्या आएगा, अगला हमारा हम देखेंगे मे को। मे क्या है, मे फॉर पॉसिबिलिटी। अब बोलेंगे अभी तो अब कुड पढ़ा था पॉसिबिलिटी के लिए, भैया वो कुड था स्पेसिफिक पॉसिबिलिटी के लिए, बट मे आता है पॉसिबिलिटी के लिए, जनरल पॉसिबिलिटी कह सकते हैं आप इसको। बट मोस्टली केसेस में जब भी पॉसिबिलिटी की बात की जाए, ध्यान रखना ट्रिक लगी पड़ी है, जब भी मोस्टली केसेस में पॉसिबिलिटी की बात की जाए, हो सकता है वो जर्नल भी जाए, इसीलिए बोल रहा हूँ 99% केसेस में देखा गया, एग्जाम में आया है, जब भी पॉसिबिलिटी का पूछा गया है तो मे लग जाता है आंख बंद करके, क्योंकि ये एक अप्रोप्रिएट मॉडल माना जाता है, ठीक है। देयर आर डार्क क्लाउड्स आया हुआ क्वेश्चन है, इट मे रेन टुडे, ठीक है। तो वहां पर कैसे हैं, वहां पर काले बादल हैं, 50% चांसेस होते हैं पॉसिबिलिटी के, यहाँ पर ध्यान रखना 50% चांस होते हैं पॉसिबिलिटी के हो सकने के, कि ये हो सकता है कि यहाँ पर काले बादल हैं इसीलिए इट मे रेन टुडे, यहाँ पर बारिश हो सकती है, ठीक है। उसके बाद I, I may go to the party tonight, कि मैं अपनी पार्टी मतलब आज रात को मैं पार्टी में जा सकता हूँ, 50% चांसेस है जा सकने के, यानी पॉसिबिलिटी के हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसलिए बोल रहा हूँ, हो सकता है कि भाई जर्नल हो, हो सकता है स्पेसिफिक हो, बट ध्यान रखना है 99% केसेस में पॉसिबिलिटी पूछे मे लगा दोगे नहीं रॉन्ग होगा, क्योंकि मॉडल जो अप्रोप्रिएट है वो मे मानी जाती है फॉर पॉसिबिलिटी। अगला देखेंगे यूसेज मे का ब्लेसिंग के लिए, सबको पता है वो बर्थडे किसी का होता है स्टेटस पे लग जाता है मे गॉड ब्लेस यू, है ना, कि may God give you whatever you want in your life. तो क्या चल रहा है, ब्लेसिंग चल रही है, है ना। मे का यूज ब्लेसिंग के लिए कर देते हैं, I wish you you get what you want और व्हाट यू डिजर्व, ठीक है। तो यहाँ पर मे किसके लिए, ब्लेसिंग के लिए। आगे बात करेंगे मे सजेशन के लिए मे यूज होता है, फॉर्मल भी होता है और अथॉरिटेटिव भी होता है। अब अथॉरिटेटिव क्या है, अथॉरिटेटिव मतलब है जहां पर एक अथॉरिटी वर्क करती है। फॉर एन एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि आपका घर कौन चलाता है, मोस्टली घर देखें तो वुमेन चलाती है, यानी आपकी मम्मी चलाती है, ठीक है। तो चलाने से मतलब ये नहीं कि फाइनेंशियली कौन सपोर्ट देता है, पापा देते हैं, मम्मी देते हैं। अथॉरिटेटिव कौन है, अगर एक चीज़ का, अगर घर चलाने की बात कर रहे हैं, है ना, राशन लाना है, या फिर क्या कैसे लाना है, दूध कब लाना है, दूध के पैसे को बकाया करना है, राशन कितने कितने रुपए का आएगा, ठीक है, आगे कैसी चीज़ें चलेगी। तो ये अथॉरिटेटिव जो है, अथॉरिटी ली हुई है घर की किसने, आपकी मम्मी ने। तो यहाँ पर अथॉरिटी की बात कर रहे हैं, जो अथॉरिटी यानी कि जो पूरी पूरे संचालन करता है एक पर्टिकुलर जगह का, पर्टिकुलर चीज़ का, यानी अथॉरिटेटिव होगा, ठीक है। तो सजेशन में क्या होता है, सजेशन में फॉर्मल या अथॉरिटेटिव यूज होता है जब मे आता है, ध्यान रखेंगे। एग्जाम्पल देख लेंगे, will will we get bonus this Diwali, एक बंदे ने क्वेश्चन पूछा अपने दूसरे बंदे से कि भाई will we get bonus this Diwali, you may talk to boss for this. Suggestion दिया उसने कि तुम्हें इस चीज़ के लिए शायद बॉस से बात करनी चाहिए, सजेशन दे रहा है वो। और ये फॉर्मल भी हो सकता है हमारा और अथॉरिटेटिव भी हो सकता है, ध्यान रखेंगे। वहाँ पर अथॉरिटी वर्क कर रही है, बॉस अथॉरिटेटिव है वहाँ का, यानी अथॉरिटी को चला रहा है, संचालक है वहाँ पर, ध्यान रखेंगे। I think there is mistake in marks counting, you may go for recheck. तो यहाँ पर उसने पहले बंदे ने बोला कि I think यहाँ पर मेरी मिस्टेक हो गई है मार्क्स की काउंटिंग करने में मेरे पेपर में, एग्जाम में, ठीक है। दूसरे बंदे ने बोल दिया कि you may go for recheck, तुम्हें दोबारा रीचेक के लिए जाना चाहिए। तो सजेशन देने के लिए मे का यूज कर देते हैं फॉर्मल और अथॉरिटेटिव मैनर में, सिचुएशन में। आगे बात करें अगर हम परमिशन की, ध्यान रखना ट्रिक लगी पड़ी है कि परमिशन, जब भी आपको परमिशन मांगनी होगी, फॉर्मल हो, आप अथॉरिटेटिव में हो, या मोस्टली केसेस में एग्जाम में परमिशन की अगर बात की गई तो मे लगा देंगे, 99% चीज़ सही जाएगी आपकी। 1% चांस होता है, क्योंकि वो 1% चांस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप जानते हो टीवी में ऐड भी आपका वो 100% नहीं बोलते जंप्स मारने के लिए, हाँ तो मैं 99% इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है, बट आपका सही जाता है, पूरी श्योरिटी देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पर क्या है, रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट और परमिशन, यानी कि आपने भाई रिक्वेस्ट या परमिशन मांगनी है, ठीक है, फॉर्मल या अथॉरिटेटिव सिचुएशन है आपकी, तो आप क्या लगा दोगे, मे लगा दोगे, आंसर राइट होगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं, sir may I say something, request की उसने कि मैं क्या कुछ बोल सकता हूँ सर, फॉर्मल है, अथॉरिटेटिव में है वो, ठीक है, कि क्या सर मैं कुछ बोल सकता हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा है वो, yes you may speak, permission दे दी गई। तो रिक्वेस्ट और परमिशन करने के लिए फॉर्मल और अथॉरिटेटिव सिचुएशन में मे का यूज कर दोगे, आंसर सही जाएगा आपका। दूसरा देंगे मे आई लीव नाउ, उसने क्या किया, उसने may I leave now permission मांगी, no you may not leave, permission denied, permission मतलब मना कर दी गई। तो परमिशन लेने के लिए और परमिशन देने के लिए, रिक्वेस्ट करने के लिए और रिक्वेस्ट देते तो नहीं है वैसे, ठीक है, तो रिक्वेस्ट करने के लिए, परमिशन लेने और देने के लिए, दोनों में सब में देखेंगे रिक्वेस्ट परमिशन अगर बात करता है, पेपर में आता है तो मे लग जाता है, बहुत ही कॉमन सी चीज़ हो जाती है, ठीक है। रिक्वेस्ट में आपका देखेंगे कुड लग जाता है, ठीक है, परमिशन की बात कर रहा हूँ मैं, सॉरी परमिशन की बात कर रहा हूँ, 99% केसेस में मे लगेगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। कभी कभी कंफ्यूजन हो जाता है।
आगे बात करेंगे अगर माइट की, मेगा खत्म, माइट की बात करेंगे भाई माइट जो है आपका पास्ट है मे का, किसका पास्ट है, मे का पास्ट है। कैसे पास्ट है भाई, अगर यहाँ पर सेंटेंस लिखा है, ये मैंने अगर ये प्रेजेंट में बोला है I may consider his decision, ठीक है, मैंने अगर ये प्रेजेंट में बोला कि I may consider his, his decision, तो ये मैंने जो बोला, ये शब्द मैंने बोला, जो अल्फ़ाबेट्स जो यूज़ किए मैंने इसमें और जो मैंने सेंटेंस बोला, ये एक मिनट बाद क्या हो गया, पुराना हो गया, यानी पास्ट में चला गया। तो अब मुझे इसको लिखना हुआ अगर, मैं कैसे लिखूंगा, I said that I might consider his decision. तो यहाँ पर मे का मैंने, मैंने क्या कर दिया, माइट कर दिया। तो यहाँ पर मे का पास्ट फॉर्म क्या कर दिया मैंने, माइट कर दिया। जब भी मुझे किसी चीज़ की, किसी भी व्यक्ति की मुझे क्या दिखानी है, उसके मे को मैं माइट कर दूंगा। कब, जब भी मुझे उसका क्या करना है, ट्रांसलेशन करना है उसके पास्ट फॉर्म का, ठीक है, उसके प्रेजेंट जो कही गई चीज़ों को मैं लिख रहा हूँ तो पास्ट में ही तो हुई, क्योंकि भाई बोली गई चीज़ तो बीत गई, अब मैं लिख रहा हूँ तो प्रेजेंट हुआ। तो आपको क्या करना है, जब भी कुछ यूज़ किया गया है मे या फिर कोई भी पास्ट का अगर सिचुएशन दिया जाए कि ठीक है, और ये आया हुआ क्वेश्चन है कि I said that I dash consider his decision, तो यहाँ पर जब भी कोई पॉसिबिलिटी होती है, वीकेस्ट पॉसिबिलिटी कह सकते हैं, वैसे अभी बात करेंगे उसके बाद में, अभी यहाँ बात करते हैं मे की। मैंने बताया था ना 50% पॉसिबिलिटी है, तो यहाँ पर 50% पॉसिबिलिटी दिखाई उसने किस में, प्रेजेंट टेंस में, कि I might consider his decision, but आप इसको लिखना है आपको किस में, पास्ट में। अब कैसे चलेगा पता कि पास्ट में है कि प्रेजेंट में है, सैड लग गया है, सैड मतलब कह चुका है, बात बीती हुई है, पास्ट है, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा, माइट हो जाएगा, जाहिर सीधी सी बात है। और आप पॉसिबिलिटी दिखा रहे हो पास्ट की, तो क्या लग जाएगा, माइट लग जाएगा, ध्यान रखेंगे मे का पास्ट फॉर्म माइट, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया हो। आगे देखेंगे दूसरा, माइट का दूसरा है हमारा पॉसिबिलिटी वीकर देन मे, ध्यान रखेंगे वीकर देन मे। आपकी जब भी वीकेस्ट पॉसिबिलिटी आएगी, 10% 20% पॉसिबिलिटी है तो माइट लगा देंगे, काम बन जाएगा। एग्जाम्पल के लिए, today I might get my bonus because company is in loss. अब यहाँ पर है क्या, यहाँ पर मैं बिल्कुल श्योर नहीं हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कंपनी लॉस में चल रही है, बट थोड़ी बहुत है अंदर इच्छा है, संभावना है कि क्या पता मेरे को मिल ही जाए बोनस मेरा, ठीक है। He, he has never come on time, today he might come on time, कि भाई वो कभी टाइम पे आया ही नहीं, शायद आज आ जाए, 10% चांस है, वरना वो भी इस सिचुएशन के बाद, इस सिचुएशन जाने के बाद वही मर जाएंगे, 10% चांस। तो मैं कहीं बोलूँगा भी नहीं कि आई मा-, कि शायद ये आ जाए या he might come on time, ठीक है। तो ये माइट क्या है, वीकेस्ट पॉसिबिलिटी, यानी कि वीकर देन मे। पॉसिबिलिटी कैसी होगी, मे से कम होगी। पहला कौन सी हमारी मे, दूसरा हमारी वीकर, ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगर हम बात करें मस्ट की, माइट खत्म, मस्ट की बात करेंगे भाई नेसेसिटी। नेसेसिटी मतलब ज़रूरत से ऊपर जो चीज़ हो, ज़रूरत से ऊपर मतलब क्या हुआ, यानी कि जब चीज़ कोई ज़रूरत नीड से भी ऊपर चली जाए, नेसेसिटी की ज़रूरत मतलब एकदम आप कह सकते हैं इसके बिना कुछ नहीं हो सकता। तो आपके लिए पानी, पानी, खाना, रहना, ठीक है, हवा, ये सारी क्या है, नेसेसिटी है, यानी कि आपकी नीड नहीं है, ये नेसेसिटी है जिसके बिना आप नहीं रह सकते, नहीं जी सकते, यानी कि वही चीज़ है नेसेसिटी, मतलब ज़रूरत से ऊपर वाली चीज़ है। Felt by speaker to do और to not to do something, ये स्पीकर द्वारा फेल्ट की जाती है नेसेसिटी, ठीक है, जो बोलता है। एग्जाम्पल के लिए I am getting tired, I must take a break, कि उसने बोला कि I am getting tired, मैं थोड़ा थक रहा हूँ कि, और इसीलिए I must take a break, मुझे ब्रेक लेना चाहिए। नेसेसिटी दिखाई उसने स्पीकर ने, जो उसने फेल्ट की कि मैं बहुत टायर्ड महसूस कर रहा हूँ, मतलब मुझे अब ब्रेक ले लेना ही चाहिए। तो उसने क्या फेल्ट की, उसने फेल्ट की है क्या, नेसेसिटी किसकी, ब्रेक लेने की, ठीक है। You must study hard, you must study hard to get good marks. अब एक बंदे ने, स्पीकर ने, यू जो है स्पीकर ने फेल्ट की क्या, एक हमारी नेसेसिटी कि भाई तुमको है अच्छा मार्क्स लाना है तो क्या करना चाहिए, स्टडी हार्ड करनी चाहिए उसके लिए। We must respect our elders. यहाँ पर एक बंदे ने फेल्ट की ये भावना, ये जो है आपकी फीलिंग है, इमोशन जो है कि भाई नेसेसिटी है ये कि इस रिस्पेक्ट करना चाहिए अपने एल्डर्स को हमें, ठीक है। तो यहाँ पर नेसेसिटी है, ये आपका ऑट टू में भी आ जाता है, इसको डिस्कस करेंगे हम आगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं नेसेसिटी से मतलब है केवल। Everyone must follow traffic rules, तो यहाँ पर क्या है, एक बंदे ने फॉलो की, एक बंदे ने देखा कि भाई नेसेसिटी है यार, ज़रूरत है, वरना ऐसे तो एक्सीडेंट होते रहेंगे, कोई फॉलो नहीं करेगा तो कोई कभी किसी से भिड़ जाएगा, कभी कोई गिर जाएगा, कभी किसी की मौत भी हो सकती है। तो यहाँ पर ये क्या है, नेसेसिटी है कि we must follow, everyone must follow traffic rules, ध्यान में रखेंगे, नेसेसिटी है ये जो स्पीकर फेल्ट कर रहा है, ठीक। उसके बाद देखेंगे अगर हम मस्ट का एक और हमारा है assuming something that is something true, ठीक है, अज्यूम कर रहा है वो, ये पॉजिटिव सेंटेंस में जाएगा। पॉजिटिव मतलब यहाँ पर हमारा नेगेटिव नहीं होगा, नॉट नहीं, नहीं लगेगा, ध्यान रखेंगे नॉट नहीं लगेगा जब भी हम अज्यूम कर रहे हैं कुछ सिचुएशन में। Assuming something that something is true, कि हम कुछ अज्यूम कर रहे हैं कि भाई ये चीज़ ट्रू हो सकती है, ये सत्य हो सकती है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, nobody is answering the door, they must be sleeping. मैं बाहर खड़ा हूँ, मैं बाहर पार्टी वार्टी करके आया रात में, ठीक है, और एकदम से मैंने जो है दरवाज़ा नॉक किया, उसके बाद nobody is answering the door, कोई आंसर नहीं दे रहा डोर पे, कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहा अंदर से। मतलब मैंने क्या जूम कर लिया, मैंने अज्यूम कर लिया, ट्रू अज्यूम किया कि that must be या दे मस्ट बी स्लीपिंग, कि वो पक्का अंदर घर में सो ही रहे होंगे, रात हो चुकी है वैसे भी, और इसीलिए मैंने अज्यूम किया कि क्या अज्यूम किया कि वो सो रहे होंगे, कि that something is true. मैंने इसे ट्रू मान लिया, सत्य मान लिया कि वो सो रहे होंगे, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे एविडेंस है ये मानने के लिए कि वो चीज़ सत्य है, ठीक है। They have worn new clothes, कि भाई लोगों ने बहुत नए नए कपड़े पहन रखे हैं, they must be going in the new year party tonight, कि वो एक तो आज न्यू ईयर, आज न्यू ईयर भी है, ठीक है, एज्यूम करने की बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, अज्यूम करने की बोल रहा हूँ कि आज मान लो थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर है और नए नए कपड़े पहन रखे हैं, मतलब they must be going for a party tonight. कैसी पार्टी? न्यू ईयर पार्टी। तो यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं, अज्यूम कर रहा हूँ something that is something true. True कैसे मान रहा हूँ मैं? क्योंकि मेरे पास एविडेंस बहुत सारे हैं, इन्फ्रेंस वाली बात चल रही है यहाँ पर, समझ गए आप? चलिए समझदार तो हुई आप, ठीक है। शुड की बात अगर हम करें, शुड क्या है? बहुत ही मज़ेदार शुड भाई, गिविंग और आस्किंग फॉर एडवाइस। एडवाइस, अब देखें सजेशन और एडवाइस में अब अंतर समझ लें अभी इसी लग, इसी वक्त, ठीक है। सजेशन मतलब होता है जब भी आप किसी से पूछते हैं, ठीक है, कि भाई मुझे जो है क्या करना चाहिए बताओ कुछ आप, ठीक है। तो यहाँ पर क्या सजेशन दे रहा है वो कि ऐसा एक काम करो आप, कि ऐसा कर लो आप कि ये, ये वाला अच्छा, आपको फ़ोन लेना है मान लो दो, कि आपको मैं कौन सा फ़ोन लूँ, ये ए लूँ या बी लूँ, तो उसने बोल दिया कि काम कर तू बी ले ले, ठीक है। तो सजेशन होता है जब स्पीकर ने सजेशन दिया बट जिसने सुनने वाला है, लिसनर है, उस पर डिपेंड करता है वो उसको माने ना माने, सजेशन हुआ वो, ठीक है। एडवाइस होती है जब नेसेसिटी है, ज़रूरी है कि भाई एडवाइस दिए कि बहुत ज़रूरत में बंदा, उसने पूछा भाई कौन सा फ़ोन लूँ बता मुझे, तो एडवाइस दे रहा है कि तू यही फ़ोन ले, रिकमेंडेड, रिकमेंडेड करेगा वो कि रिकमेंडेशन देगा तू यही फ़ोन ले क्योंकि ये ऐसा है वैसा है, मैंने चलाया है, मैंने देखा है, मैंने समझा है और लोएस्ट बजट में भी है, तू इसी ले लिए, ठीक है। तो एडवाइस दे रहा है वो, रिकमेंड कर रहा है तो यही ले, तो फोर्स भी करता है हल्का हल्का लिसनर को कि तू यही चीज़ ले। सजेशन में क्या है वो डिपेंड करता है कि भाई तू भाड़ में जा, मैं खाली तेरे को सजेशन दे रहा हूँ, तू मान ना मत मान तेरे ऊपर है, ठीक है। एडवाइस है बट वो रिकमेंड करता है कि लेना ही लेना है, ले ले भाई, क्योंकि मैं क्या दे रहा हूँ, थोड़ा एडवाइस दे रहा हूँ, थोड़ा साथ में कुछ, साथ में क्या दे रहा हूँ, थोड़ा थोड़ा एविडेंस भी दे रहा हूँ तुझे क्यों लेना चाहिए ये, ठीक है। रिकमेंड कर रहा हूँ, एडवाइस दे रहा हूँ मैं, ठीक है। समझ गए होंगे सजेशन और एडवाइस। एग्जाम्पल देख लेते हैं। Should we run away and get marry, एक बंदे ने पूछा, किससे, अपने दोस्त से पूछा कि भाई हम दोनों प्यार करते हैं, क्या हम दोनों भाग के शादी कर लें, कि should we run away and get marry. तो दूसरे ने बोला you should talk to your parents rather than running away, कि भाई तुझको ना सच में बात करनी चाहिए, रेकमेंड कर रहा है वो, सजेशन नहीं दे रहा, रेकमेंड कर रहा है कि नहीं भाई तू मेरा दोस्त है, तेरे को रेकमेंड कर, तेरे को सजेशन दे रहा हूँ, सॉरी तेरे को एडवाइस दे रहा हूँ कि क्या you should talk to your parents rather than running away, कि तुझे भागने से बजाय अपने पेरेंट्स से बात करनी चाहिए और ये सच में काम करेगा, तू बात मेरी समझ, रेकमेंड कर रहा है वो, ठीक है। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन दे रहा है किसको, अपने दोस्त को, एडवाइस गिविंग और टेकिंग में, ठीक। उसके बाद शुड का हमारा दूसरा है एक्सप्रेसिंग एंड एक्सेप्टेशन, एक्सपेक्टेशन, ठीक है। एक्सपेक्टेशन क्या है, जो चीज़ें एक्सपेक्ट कर रहे हो आप, हो सकती है। यहाँ पर ये देखो 50% 40% चांसेस वाली चीज़ नहीं है, पॉसिबिलिटी और एक्सपेक्टेशन में ध्यान रख लें आप। आप, आप समझ लें पॉसिबिलिटी और एक्सपेक्टेशन में। पॉसिबिलिटी होती है कुछ चीज़ का होने का परसेंट, 100% हो रही है, 80% हो रही है, 60% हो रही है, बट एक्सपेक्टेशन होती है कि या तो वो होगी या तो वो नहीं होगी, ठीक है, यानी कि यहाँ पर पॉसिबिलिटी नहीं है, यहाँ पर एक्सपेक्टेशन या तो वो होगी चीज़ या तो बिल्कुल नहीं होगी। तो यहाँ पर यस और नो वाली बात है एक्सपेक्टेशन में, और पॉसिबिलिटी समथिंग कुछ होने का चांसेस। जैसे अगर मैं मानता हूँ कि आज बारिश हो सकती है, ठीक है, तो बारिश हो सकती है आज, मैं पॉसिबिलिटी दिखा रहा हूँ कि 90% आज बारिश हो सकती है क्योंकि काले बादल हैं और बाकी छत पे मोर वगैरह भी नाच रहे हैं, मान लीजिए, ठीक है, तो मैंने पॉसिबिलिटी दिखाई है 90% की बारिश हो सकती है। बट अगर मैं बोलूँ कि it should rain today, तो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि बारिश हो सकती है, यस पूरा मान रहा हूँ मैं, बट एक्स क्या कर रहा हूँ, एक्सपेक्ट कर रहा हूँ बारिश हो सकने का, ठीक है। यहाँ पर मैं पूरा पूरा एक यस they रहा हूँ, पूरा पूरा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि बारिश हो सकती है। यहाँ पर पॉसिबिलिटी परसेंटेज में नहीं दे रहा हूँ मैं, दो पढ़ रहे हैं, बारिश हो सकना या बारिश बिल्कुल ना होना, तो मैं बारिश हो सकने का क्या दे रहा हूँ, एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, एक्सपेक्टेशन दे रहा हूँ, ठीक है, समझ गए होंगे आप। आगे देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल। एग्जाम्पल क्या आएंगे, I should get my salary at the end of the month. Expecting क्या है, टू the salary, कि I should get my salary at the end of the month, कि भाई मंथ के आखिरी तक मुझे सैलरी अपनी मिल जानी चाहिए, ये एक्सपेक्ट कर रहा है, ठीक है। He should be arriving at any time, कि वो बंदा आता होगा किसी भी टाइम पे, तो यहाँ पर क्या कर रहा है वो एक्सपेक्ट कर रहा है। एक्सपेक्ट जो आपका ये एक्सप्रेस है क्या करने के लिए, एक्सपेक्टेशन, इसलिए हम शुड का यूज करते हैं सिचुएशन में, ध्यान रखेंगे। अगर हम बात करें आगे, शुड का हमारा तीसरा है रिग्रेट। भाई बहुत बहुत रिग्रेट, सच में रिग्रेट जब होता है आपको कि कुछ चीज़ आपने क्यों नहीं किया, रिग्रेट ऑफ पास्ट एक्शन, जैसे I should have called him, मुझे यार कॉल करना चाहिए था उसे। रिग्रेट ऑफ नॉट कॉलिंग, मुझे उसको कॉल करना चाहिए तो मैंने नहीं किया। यहाँ पर क्या है, रिग्रेट है किसके लिए, कॉल ना करने के लिए। I should have gone for an interview, अब मुझे इंटरव्यू के लिए आया था पर मैं गया नहीं। यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं, रिग्रेट दिखा रहा हूँ किस चीज़ का, regret of past action. Past action क्या है कि मैंने जो है इंटरव्यू के लिए नहीं गया, इसीलिए मुझे रिग्रेट हो रहा है of not going for an interview. तो रिग्रेट ऑफ पास्ट एक्शन आएगा तो शुड लगा देंगे, बात बन जाएगी, खत्म बात। आगे देखेंगे अगर हम ऑट टू, ऑट टू को आप ये समझ सकते हैं इन शॉर्ट में लिखा हुआ है, इन शॉर्ट सिनोनियम है शुड का, बट फॉर्मल वे में फॉर्मल सिचुएशन ऑफ शुड है ये। जब भी फॉर्मल सिचुएशन आएगी जहां पर आपको लगता है फॉर्मेलिटी वाली बात हो, फॉर्मल हो, ठीक है, वहां पर आप अथॉरिटेटिव में देख सकते हैं इसको। जब भी फॉर्मल आपको दिखानी हो चीज़ें शुड वाली, तो आप ऑट टू में जाएंगे, सही होगा आंसर, कोई दिक्कत नहीं लेनी आपको। मोरल ड्यूटी में आपका इसका यूज़ कर सकते हैं, पहला इसका देख सकते हैं। मोरल ड्यूटी मत-, मोरल ड्यूटी मतलब क्या है, नैतिकता, ठीक है, आपकी नैतिक ड्यूटी, नैतिक जिम्मेदारी, नैतिक कर्तव्य जितने आपके हैं सारे इसमें मोरल में आप इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे कि we ought to respect everyone, ठीक है, हमें सबको जो है क्या करना चाहिए, सबको क्या करना चाहिए, रिस्पेक्ट करना चाहिए अपने बड़े बूढ़ों सबको, ठीक है। तो ये क्या है, मोरल ड्यूटी है, यानी कि उस बच्चे को कैसे नैतिक संस्कार मिले हैं वो वैसे ही अपनी बात कर रहा है, ठीक है। तो नैतिक मोरल ड्यूटी को आप जस्टिफाई करने के लिए, सिचुएशन में बोलने के लिए ऑट टू का यूज़ कर लेते हैं। दूसरा example, we ought to take care of our parents. तो यहाँ पर बच्चे की नैतिकता है कि वो बोलता है कि हमें अपने बच्चों, अपने जो पेरेंट्स हैं, बड़े बूढ़े हैं, उनका जो क्या करना है, टेक केयर करना चाहिए, जब भी वो बोले कुछ उनकी बात माननी चाहिए। तो यहाँ पर एक नैतिकता है, संस्कार है बच्चे के, जो मोरल ड्यूटी को जस्टिफाई कर रहे हैं किसके द्वारा, ऑट टू के द्वारा। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। सेकंड हमारा है, सॉरी ये तो खत्म ही हो गया, अब वुड आ गया हमारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही मज़ेदार। वुड बहुत ही सिंपल है, ईजी है। वुड क्या है, एक्सप्रेसिंग पोलाइटनेस। जब भी हमें पोलाइटनेस को एक्सप्रेस करना होगा, कैसे, जब भी हमें बहुत एकदम गुड़ शक्कर मीठा एकदम लगाना हो किसी को, फॉर्मल अथॉरिटेटिव कहीं भी लगा सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बट ध्यान रखना एक्स्ट्रा पोलाइटनेस दिखानी है आपको। अगर एक्स्ट्रा पोलाइटनेस मतलब कि एकदम एकदम चीनी गुड़ हो रहे हैं आप उसके साथ, ठीक है, कि I want to talk to you. अब इसको आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है, I want to talk to you, but मैं इसको ऐसा बोल दूं कि I would like to talk to you. तो यहाँ पर बहुत ही विनम्र के साथ, बहुत ही पोलाइटनेस के साथ, गुड़ शक्कर चीनी सब एकदम मैंने यूज़ कर लिया भाई कि I would like to talk to you, ठीक है। तो यहाँ पर कितना पोलाइटनेस है, ठीक है। फिर डोंट वांट टू कम, ये एक सिंपल सा है, बट अगर मैं बोलूँ कि we would not like to come, कि मैं पोलाइटनेस के साथ मना कर रहा हूँ कि नहीं यार we would not like to come, कि आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ये ऑफर दिया हमारे साथ चलने का, आपके साथ चलने का, but we would not like to come, कितना पोलाइटनेस है ना। तो यहाँ पर वुड किसके लिए, एक्सप्रेसिंग पोलाइटनेस, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, बहुत ही एक्स्ट्रा पोलाइटनेस की बात है यहाँ पर। उसके बाद वुड का हमारा दूसरा हैबिचुअल एक्शन इन पास्ट, मतलब हैबिचुअल एक्शन जो भी आपके होंगे, जो आप किया करते थे, आपकी कोई भी डेली रूटीन जो आप पास्ट में किया करते थे, मैं पार्क जाया करता था, मैं खेला करता था, मैं वीडियो गेम खेला करता था, ठीक है, जब पबजी था मैं पबजी खेला करता था, ये सारी चीज़ें क्या हैबिचुअल एक्शंस हैं पास्ट के, जो आप अब नहीं करते। इसको आप कैसे लिखेंगे, कैसे देखेंगे, I would go to park when I was in school, I would eat banana in my lunch time. तो मैं यहाँ पर क्या है, I would मतलब मैं पार्क जाया करता था जब मैं स्कूल में था, I would eat banana in my lunch time, कि मैं जो है केला खाया करता था अपने लंच टाइम में। मतलब ये चीज़ें अब नहीं होती हैं, बीती चुकी, बीत चुकी हैं, बट मैं पास्ट में यानी कि जब ये टाइम था तब मैं ये रोज़ किया करता था, ये मेरी हैबिट थी, हैबिचुअल एक्शन था मेरा, बट अब ये मैं नहीं करता इसलिए पास्ट में जा चुका है, ठीक है। उसके बाद करें अगर हम वुड का अल्टरनेटिव टू कुड, देखिए इसमें दिक्कत मत लेना आप, ठीक है, अल्टरनेटिव टू कुड है, यहाँ पर क्या है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं, इसको एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए आप समझ सकते हैं कि आप कुड यूज़ करें या वुड यूज़ करें, आपको गलत नहीं होगा, ये आता नहीं है, बट एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए मैंने इसको यहाँ पर डाल दिया स्लाइड में कि अल्टरनेटिव टू कुड होगा फॉर पोलाइट रिक्वेस्ट कि could you pass me the water, ये आप ऐसे बोल सकते हैं, या फिर would you pass me the water, ठीक है, दोनों एक साथ आएंगे नहीं ऑप्शन में, भूलना नहीं जब भी आपका रिक्वेस्ट की बात करेगा पोलाइटनेस की। कुड आएगा बिल्कुल कुड आएगा, 99% चांसेस कुड के हैं, बट 1% चांस अगर वुड आता है तो वुड लगा देंगे, गलत नहीं होगा, ठीक है। पोलाइट रिक्वेस्ट में केस में बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। Could you help me to solve this, ये भी चलेगा, would you help me to solve this, ये भी चलेगा, दोनों चलेंगे, बट 99% केसेस कुड लग जाता है फॉर पोलाइट रिक्वेस्ट। यहाँ पर अल्टरनेटिव टू कुड है, इसलिए मैंने इसको लिख दिया, यहाँ पर एक पर डाल दिया ताकि आप इसको कभी आपके सामने आए तो आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। उसके बाद विल का देख लेंगे, बहुत ही सिंपल है विल का। विल हमारा कोई एक तरीके से वैसे मॉडल कहते हैं, बस इसका यूज़ हमारा formulation for future simple tense, हमारे फ्यूचर सिंपल टेंस जो होते हैं ना, कौन से, कि मैं जाऊंगा, खाऊंगा, खेलूंगा, ठीक है। फ्यूचर सिंपल टेंस इसमें सर्टेनिटी है, यानी कि निश्चितता है कि मैं ये चीज़ करूंगा, किसमें करूंगा, फ्यूचर में करूंगा। टू फ्रेम फ्यूचर, ठीक है, to frame future simple tense of prediction, promise, possibility, ये होती है चीज़ इसमें, ठीक है। कैसे फ्यूचर सिंपल टेंस की I will go to there, I will eat, यहाँ पर देखें, यहाँ पर पॉसिबिलिटी वगैरह यहाँ पर जो है नहीं है, यहाँ पर सर्टेनिटी है कि मैं वो करूँगा, निश्चित है, ये पॉसिबिलिटी से भी ऊपर होती है सर्टेनिटी, कि अगर मैंने निश्चित कर लिया है कि today I will wake up early in the morning, तो ये मेरी निश्चितता है, पॉसिबिलिटी नहीं है। यहाँ पर विल का यूज़ कर देंगे कि फ्यूचर सिंपल टेंस है, ध्यान में रखेंगे। एग्जाम्पल देख लें, ही विल डेफिनेटली कम, ठीक है, I will not tell to anyone, ठीक है, वी विल कम, सर्टेनिटी है, तीनों में ध्यान रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। Also used for informal request, ये भी यूज कर लेते हैं इनफॉर्मल रिक्वेस्ट। एक्स्ट्रा नॉलेज, देखो एक्स्ट्रा नॉलेज बेकार नहीं होती आपको, बल्कि क्या बना देगी, महारथी बना देगी, इसको रख लें, ठीक है। क्या also used for informal request, जब भी आपको इनफॉर्मल रिक्वेस्ट किसी करनी हो तो आप इसको यूज कर सकते हैं, जैसे कि will you come with me, क्या आप मेरे साथ आना चाहेंगे। इनफॉर्मल मतलब दोस्त यार, कलीग, जो भी आपके, नहीं कलीग नहीं, दोस्त यार और आपके सखी सहेला जो भी होंगे आपके, ठीक है, देख लेंगे। उसके बाद आप शेल का यूज, शेल का यूज देखेंगे। शेल का यूज आप formulation of future simple tense, देखो फ्यूचर सिंपल टेंस आप जिसमें फ्यूचर सिंपल टेंस आपके आई वी इसमें करते हैं ना, I will go to, we will go to, certainty होती है फ्यूचर सिंपल टेंस में, पॉसिबिलिटी से भी ऊपर। विद प्रोनाउन, प्रोनाउन मतलब आपके सर्वनाम जो होते हैं आई और वी, आई और वी, और देख लो फॉर्मल देन विल है, ये फॉर्मल है, फॉर्मल किससे, विल से फॉर्मल होता है ये, बट ये आई और वी दोनों सर्वनाम के साथ ही आता है, यानी दोनों प्रोनाउन के साथ आता है बस, और किसी के साथ शेल नहीं आता है। जब हम क्या यूज कर रहे हो, formulation of future simple tense with pronoun I and we, ध्यान में रखेंगे। देखें कैसे, I shall come to party, ठीक है, I shall come to party, I आ गया यहाँ पर pronoun, we shall celebrate this day, तो यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर चल रहा है भाई formulation of simple tense but with I और वी। जब भी फ्यूचर सिंपल टेंस को हमें फॉर्मुलेट करना हो, बनाना हो, लिखना हो, तो हम क्या करेंगे, आई और वी के साथ शेल का यूज करेंगे। फॉर्मल सिचुएशन यानी कि एग्जाम में आपके फॉर्मल आएंगे क्वेश्चन, तो आप I shall we shall use करेंगे, किसके साथ, किसके साथ, ध्यान में रखेंगे यार, प्रोनाउन आई और वी, ठीक है।
हाँ, आगे देखेंगे हम सेकंड, सेकंड कौन सा है, देखिए शेल आपका जो है सेकंड एक और दिखाता है चीज, offering to do something with pronoun I, केवल आई और क्वेश्चन फॉर्म में होगा, ये क्वेश्चन फॉर्म में होगा यानी कि आई सबसे पहले लग जाएगा, यानी कि आई नहीं सॉरी आई जब भी आपका होगा, जब भी आई आपका प्रोनाउन होगा तो आपका जो ये शेल है सबसे पहले लग जाएगा, ध्यान रखेंगे किसमें सिचुएशन होगी ऑफरिंग करने की, जैसे you are going to village, you are going to village, shall I pack your bag, तो यहाँ पर ऑफर कर रहा है वो क्या कि shall I pack your bag, तो यहाँ पर आई प्रोनाउन के साथ जब भी आप रिक्वेस्ट करेंगे, जब सॉरी जब आई प्रोनाउन के साथ जब भी आप ऑफरिंग करेंगे, ठीक है, गला भी बहुत बैठ चुका है, ठीक है, बट वीडियो कंप्लीट करनी है और आपको देखिए ये वीडियो पूरी देखनी है और लाइक सब्सक्राइब और शेयर तो कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है, आप जानते हैं चीज़ कंटेंट को बहुत ही शॉर्टी के साथ और बहुत ही अच्छे से बनाने के लिए, ठीक है। अगर हम बात करेंगे दूसरे एग्जाम्पल की, you look tired, shall I make dinner tonight, कि you look tired, कि आप बहुत ही थके लग रहे हैं, कि shall I make dinner tonight, तो यहाँ पर ऑफर कर रहा है सिचुएशन में, ये कैसी सिचुएशन है, ऑफर कर रहा है विद किसके साथ प्रोनाउन, आई के साथ, इसीलिए शैल हमेशा क्वेश्चन फॉर्म में आएगा, जो कि क्वेश्चन फॉर्म मतलब शैल हमेशा पहले लग जाएगा, आई के पहले लग जाएगा, ध्यान रखेंगे तो मतलब शैल आएगा हमारा, ध्यान में रखेंगे चीज़ को। Most common usage of shall है ये, ध्यान रखना, सबसे ज़्यादा शैल का अगर यूज होता है कहीं तो with pronoun I in question form, ठीक है, जहां पर शैल पहले आएगा आई बाद में आएगा, ध्यान रख लेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं शैल का हमारा थर्ड, थर्ड यूसेज हमारा है शैल का, मेकिंग और asking for suggestion with pronoun we in question form. जब भी हमें क्या प्रोनाउन क्या करें, हमारा प्रोनाउन we आएगा हमें, और जब भी हमें क्वेश्चन पूछना हुआ हो फॉर्मल सिचुएशन में, it could, it is cold outside, shall we go inside, तो यहाँ पर बहुत ही कॉमनली इसको यूज किया जाता है कि जब भी आपका प्रोनाउन we आया, जब भी आपका प्रोनाउन we आया क्वेश्चन फॉर्म में आया और आप क्या कर रहे हो, सजेशन दे रहे हो, ठीक है, आप सजेशन दे रहे हो सर्वनाम वी के साथ, इन क्वेश्चन फॉर्म शेल लगा दोगे, आंसर 99 नहीं 100% सही जाएगा, ठीक है। आगे चल लेते हैं, आगे चल लेते हैं। शेल को आप देखेंगे आपके जितनी भी वैकेंसीज निकलती हैं, जब भी कोई पॉलिसी होती है, टर्म्स कंडीशन होती है, सब में शेल का यूज होता है। कॉन्ट्रैक्ट में, आपके डॉक्यूमेंट्स में, expressing duty in formal documents and contracts, member shall get the remaining amount as per the terms and conditions of membership. तो यहाँ पर एक लाइन लिखी गई है किसी मेंबरशिप की कि मेंबर्स, कि मेंबर को shall get the remaining amount, कि उनको निश्चित तौर पे रिमेनिंग अमाउंट, बचा हुआ अमाउंट मिलना चाहिए टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से। किसकी टर्म्स एंड कंडीशन, मेंबरशिप की। तो यहाँ पर क्या चल रहा है, कॉन्ट्रैक्ट की बात चल रही है, Expressing duty in formal documents and contracts ध्यान रखेंगे जब भी डॉक्यूमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट की बात की जाएगी जहां पर किसी की ड्यूटी को एक्सप्रेस किया जा रहा है, फॉर्मल सिचुएशन है, एग्जाम में फॉर्मल ही क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखेंगे, तो आप वहां पर शेल का यूज कर लेंगे। सिचुएशन देखना, आपका आंसर वहीं पे हंड्रेड परसेंट सही जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमारे सारे के सारे मॉडल्स खत्म हो चुके हैं, एक एक मॉडल्स को हमने अच्छे से समझाया। अगर समझ, समझ में नहीं आया ना तो क्वेश्चन को आप जो भी आपकी क्वेरी है आप comment करके बता सकते हैं, बट अभी वीडियो खत्म नहीं हुई है, अभी हमें क्वेश्चन भी डिस्कस करना है लास्ट ईयर के आए हुए। एग्जाम्पल के लिए देखें, पॉसिबिलिटी दिखानी है हमें, पॉसिबिलिटी दिखानी है हमें, ठीक है। There are dark clouds in the sky, ठीक है, ये क्वेश्चन में डाला भी था मैंने एग्जाम्पल के through. There are dark clouds in the sky, it will rain, it shall rain, it may rain या इट मस्ट रेन, बताएं जल्दी। There are dark clouds in the sky, भाई क्या होगा, जाहिर सी बात है डार्क क्लाउड्स है, फिफ्टी परसेंट पॉसिबिलिटी हो गई क्लाउड्स देख के कि डार्क क्लाउड्स हैं in the sky, it may rain. मैंने कहा ना नाइन्टी नाइन परसेंट केसेस में पॉसिबिलिटी अगर आएगा तो आप मे के साथ जाएं, आंसर सही होगा, answer C is the right. आगे देखेंगे दूसरा क्वेश्चन हमारा, दूसरा क्वेश्चन हमारा आएगा, आ गया जी, he said he dash consider his decision, ये भी हमने यूज किया था, सीधी बात है, मे माइट कैन कुड, कौन सा आएगा जल्दी बताएं। सीधी बात है माइट आएगा क्योंकि चीज़ें बीती हुई है, पास्ट एक्शन है, पास्ट में उसने, उसने जो प्रेजेंट में बोला था कि मैं शायद इसका जो है पॉसिबिलिटी दिखाई थी कि शायद मैं इसका जो है, अ, डिसीजन जो है कंसिडर कर लूँ, ले लूँ, ठीक है। तो उसने जब ये हम लिखेंगे इसको, हमारा जब लिखेंगे प्रेजेंट में पास्ट चीज़ों को, तो मे का माइट हो जाएगा, हमारा ऑप्शन जो है बी राइट हो जाएगा। हमारा इसी के साथ सीरीज़ का जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है फिनिश होता है। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Mission Kvs PRT।